डाक्टर संजय सिंग डाक्टर सिंग ओल्ली फॉर मिनिट से माननी उपाद धेख्ष महुद है मैं आपका भारी हूँ कि थोड़ा समय मिला इस महत्पूर्ण चर्चा का हिस्सा बना माननी राम गॉपाल यादोजी के इस नोटिस पर ये चर्चा हो रही है उनका भी आभार मैं कल से ही सुन रहा हूँ हमारे तमाम सारे माननी सदस से इस डैवी आपदा पर अपनी चिंताएविक्त की अपने कर्षक और कर्षी के नुकसान की बात कही क्रिशक का क्या हाल है ये भी बयान किया उत्तर प्रदेश में भी बहुत नुक्सान हुआ है गेहू का दलहन तलहन आलू तमाम सारी फसलों का नुक्सान हुआ है मैं माननी उपाद्ध्ध्ष महोदे के तरफ विशेश आज ये बात करना चाहता हूँ कि अक्सर हमारे यहां देश में घटनाय होती है दैविली आपदा होती है कभी सूखा पड़ता है कभी बारिश होती है कभी और तरह तरह के नुक्सान होते है और हम यहां अपने माननी सदन में नोटिस देते हैं परचा होती है और सरकार की तरफ से थोड़े आश्वासन थोड़ा अभिभाशन होता है और यह रिचूल की तरह ही रह जाता है मैं माननी मंत्री जी से माननी उपाध्यक्ष जी के तरफ से मैं निवेदन करना चाहता हूं सरकार से भी बहुत बड़े-बड़े आश्वासन दे कर बहुत बड़े बड़ी बातें करके वर्तमान सरकार आई है मैं ये चाहता हूँ कि आज जो ऐसी घटनाय होती है हमारे देश में किसानों का हाल क्या है किस कंडिशन में हमारे देश को भी खिलाता है और दुनिया के बहुत सारे देशों को खिलाता है लेकिन इसके करना चाहता हूं कि मैं एक बार इजरायल में था उस समय वहां संतरे की फसल थी वहां पर विश्व की मार्केट में वहां पर बड़ा स्लम था सरकार ने वहां फैसला किया कि किसान संतरा तोड़ेगा नहीं और सब को सूचित कर दिया कि आप लोग तोड़िये मत पिछले तीन साल के एवरेज के प्राइस से आपको पैसे दे दिये जाएंगे वो छोटा देश है छोटी जनसंख्या है जमीन छोटी है सब कुछ ठीक है लेकिन क्या हम कोई नीतिगत फैसला करेंगे कि भविश्य में ऐसी कोई घटनाएं होती है दुरभा कि हमारा ये भी है कि बहुत सा पूर्ण विश्य है क्रिश योर्ज देश का किसान हमारा देश किस पधान देश कहा जाता है हमारे यहां इंशुरेंस की भी चर्चा हुई कितना घबड हो रहा है हमारे यहां तमाम सारी और सारी दुश्वारियों की चर्चा हुई क्या सरकार नीतिगत फैसला लेगी कि अगर उसके उपर लोन है उसको नहीं अगर माफ किया जा सकता कुछ दिन के लिए वेवर हो सकता है ये तमाम सारे मैं निवेदन करें हूँ अमानने उपाद धेग जी से कि इस महत्तुपूर्ण विशय पर सरकार क्या कोई नीतिगत वाइट पेपर निकालेगी और ये और ये निश्चित होगा कि आई सी घटना होगी तो उसको इतना नुकसान मान लिया जाएगा और अगरन करने के बाद उसको फैसल का नुकसान दिया जाएगा उसके इंश्चियरंस पालिजी में कुछ नीतिगत फैसला होगा और जो भी नुकसान किसान का होता है मैं यह तो नहीं कह सकता कि आप उसके लिए बिजली पानी और तमाम सारी खाद इसका इंशूर कर दीजिए यह तो बड़ी मुश्किल चीज है मैं देख रहा हूँ 25-30 साल के राय नेतिक अपने केरियर में हर बार विक्रे केंज बे किसान के हूँ लेके जाता है धान लेके जाता है गन्ना लेकर के जाता है चार चार पांच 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 ने सड़कों पर गुजार देता है वहाँ पर मिडल मैन ही का फायदा होता है अल्टिमेटली वो मिडल मैन के बीच में ही जाता है और अपनी फसल की होल्डिंग मा उसकी कैपस्टी न होने की वज़ा से यह तामान सारी दुस्वारियां होती है मैं यही आज चाहता हूँ अंतिम बात मानी मंत्री जी के माध्यम से कि ऐसा कोई वाइट पेपर निकल है कि यहां पर आपतकाल में जो भी आपता होती है किसानों के सामें वो उसको इसको नाप दिला सके